क्वेश्चन नंबर वन का हम सेकंड पार्ट करेंगे। फर्स्ट पार्ट हम कर चुके हैं। Solve the following pair of linear equation by substitution method. Substitution method से हम इसे सॉल्व करें। क्या लिखा है, S minus t is equal to three, इसे हम इक्वेशन वन दे लेंगे और S upon three plus T upon three is equal to six, इसी का हम इक्वेशन टू दे लेंगे और इसमें हम सब्सटीट्यूट करेंगे। कैसे सब्सटीट्यूट करेंगे? From equation one we have S is equal to, क्योंकि टी माइनस इधर जाके प्लस का हो जाएगा, टी प्लस थ्री। एस की वैल्यू कितनी आ गई? टी प्लस थ्री। इसी की वैल्यू हमें सब्सटीट्यूट करना है किसके अंदर? दूसरी वाली इक्वेशन में। हमने कौन सी इक्वेशन से निकाली? वन से इक्वेशन से निकाली, तो इसकी वैल्यू हम सेकंड में पुट करेंगे। Now now substitute S is equal to T plus three in equation two. Equation two में पुट कर ली। एस की वैल्यू टी प्लस थ्री, तो कितना जाएगा? T plus three upon three plus T upon two is equal to six. ठीक है, अब इसे टी से डिवाइड कर दूँ या इसका एलसीएम ले लो, इसका एलसीएम ले लेते हैं। एलसीएम ले लेते तो कितना आ जाता है? थ्री इंटू टू, नीचे नीचे वाले के मल्टी, इस टू की मल्टीप्लाई इधर वाले से करनी है। टू की मल्टीप्लाई किससे करनी है? टी प्लस थ्री से, ब्रैकेट में बंद कर लो, प्लस थ्री की मल्टीप्लाई किससे करनी है? टी से करनी है, इज इक्वल टू सिक्स। और थ्री टू द सिक्स होता है, ये सिक्स उधर चला जाएगा, तो इसे हम पहले खोल लेते हैं ब्रैकेट। टू की मल्टीप्लाई टी से करेंगे तो कितना हो जाएगा? टू टी हो जाएगा, प्लस थ्री की मल्टीप्लाई टू से करेंगे थ्री टू द सिक्स हो जाएगा, प्लस थ्री टी हो जाएगा, is equal to six into six, या सिक्स इंटू सिक्स इधर थर्टी सिक्स लो। थ्री टी और टू टी आपस में मिलके ऐड होंगे कितना हो जाएगा? फाइव टी, क्योंकि टी टी है, is equal to six into six is equal thirty six. ये वाला प्लस सिक्स था, इस साइड जाएगा तो कितना हो जाएगा? माइनस सिक्स। तो हमारा टी मिल गया, T is equal to thirty upon ये टी क्या था मल्टीप्लाई में इधर जाके डिवाइड में हो जाएगा, फाइव सिक्स द थर्टी, तो T is equal to six. जब टी सिक्स आ गया, टी को किसमें पुट करना है? इसमें पुट करना। Now put या सब्सटीट्यूट, क्योंकि substitution method तो सब्सटीट्यूट ही लिख देते हैं। Substitute T is equal to six in equation one, one equation हमारी थोड़ी इजी लग रही है, तो S minus six is equal to three, T की वैल्यू सिक्स है ना, तो S is equal to three plus six, ये माइनस सिक्स था इधर जाके प्लस सिक्स होगा, तो S is equal to nine. So we get, so S is equal to nine And t is equal to, t कितना निकला था, हमने निकाला था t is equal to six. ये हमारा क्या हो गया, सॉल्यूशन हो गया। ठीक है, क्वेश्चन नंबर फर्स्ट का सेकंड पार्ट हमारा ये खत्म होता है। इसे हम चाहें तो इसे सीधे यहीं से पहले एलसीएम लेके भी इसे सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है ना, यहाँ से, या हम इसे यहाँ पे भी सॉल्व कर सकते हैं। अगर इसे सीधा हम इक्वेशन सेकंड को हम ऐसे भी लिख सकते थे ऑन सॉल्विंग, तो इसका एलसीएम ले लीजिए तो two S plus three T is equal to thirty six बन जाता, ठीक है ना। उसके बाद भी इसके अंदर इसमें हम वैल्यू पुट कर सकते थे। ठीक है, क्वेश्चन नंबर फर्स्ट का सेकंड ये खत्म होता है। लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करिएगा बच्चों।